हेलो डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो हम CLASS 8 Exercise number 12.1 का क्वेश्चन नंबर 6 का सेकंड पार्ट सॉल्व करेंगे। तो देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है आपके पास कि फाइव अपॉन एट का minus seven and eight upon five का माइनस फोर। पावर डिफरेंट है, नंबर्स देखोगे तो फाइव एंड एट है, एक ऊपर एक नीचे, वो अलग बात है, लेकिन नंबर्स हमारे पास दो ही है, उनका पावर्स दे रखा है। तो पहले हम इसको माइनस हटा लेते हैं। माइनस कैसे हटेगा, फाइव अपॉन एट का माइनस सेवन था। आपको पता है कि वैसे तो फॉर्मूला होता है कि ए का पावर माइनस एम है तो वन अपॉन ए का पावर एम हो जाता है, लेकिन मैंने आपको क्या बताया कि इनका रेसिप्रोकल कर लिया करो, ठीक है, रेसिप्रोकल कर लिया करो। देखो न्यूमरेटर में तो डिनोमिनेटर में आ गया ना, पावर माइनस से प्लस हो गई, बाकी कोई चेंज नहीं हुआ। तो ऐसे ही हो जाएगा एट अपॉन फाइव का, देखो फाइव अपॉन एट था ना, चेंज कर लिया न्यूमरेटर को डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में, और उनका पावर हो जाएगा positive. In the same way second ये कितना हो जाएगा फाइव अपॉन एट का फोर, ये भी रेसिप्रोकल कर लिया और पावर पॉजिटिव हो गई। नेक्स्ट फार्मूला कौन सा लगेगा, देखो अगर ए अपॉन बी का पावर एम है, अगर सेम पावर दे रखा है एंड न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में है, तो उनको अलग अलग लिख लेते हैं हम। ए का एम हो गया, बी का एम हो गया, ये हो गया। तो ये अब दोनों में लगने वाला है, मल्टीप्लिकेशन है बीच में, तो एक इधर बचा लेफ्ट में एक राइट में, तो दोनों में लगेगा। तो ये एट का सेवन हो गया, फाइव का सेवन हो गया, in the same way five का फोर हो गया एंड एट का फोर हो गया। अब एक नंबर न्यूमरेटर में एक नंबर डिनोमिनेटर में, तो दोनों को एक तरफ रखना है, या तो न्यूमरेटर में रखो या डिनोमिनेटर में रखो। देखो एट का सेवन है, एट का फोर, एट का सेवन न्यूमरेटर में, एट का फोर डिनोमिनेटर में, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा A M divide by, divide क्यों, एक ऊपर एक नीचे है ना, ए एन, तो क्या होता है ये माइनस में हो जाता है, ये होता है फॉर्मूला। तो ऐसे हो जाएगा एट, ये हो जाएगा सेवन माइनस फोर, नीचे माइनस फोर था ऊपर गया माइनस हो गया, डिवाइड वाला बाद वाला है वो माइनस हो गया। अब सिमिलरली फाइव का ऊपर फोर है नीचे सेवन है, तो नीचे वाला ऊपर जा रहा है ना, जो डिवाइड के बाद वाला है वो माइनस में आता है, तो ये कितना हो जाएगा माइनस सेवन, तो कितना हो गया एट का seven minus four three and four minus seven. अब माइनस वाला बड़ा है तो क्या हो जाएगा माइनस थ्री। ओके, इसको अगेन चेंज कर लीजिए और ये हो गया फाइव का थ्री। कौन सा फार्मूला लगाया मैंने, फाइव का थ्री कर लिया इसको माइनस से। तो जो हम हमेशा लगा रहे हैं, और इसमें मैंने स्टार्टिंग में भी लगाया था कि अगर माइनस में है तो अगर न्यूमरेटर में और माइनस में है तो डिनोमिनेटर में जाके प्लस में हो जाएगा, और डिनोमिनेटर में माइनस में है तो न्यूमरेटर में जाके प्लस हो जाएगा, अपोजिट। ये हो गया ऐसे। और एट का थ्री कितना होता है, फाइव वन टू, फाइव का थ्री मुझे बता दीजिए फाइव का क्यूब कितना होता है, वो आ जाएगा इसका डिनोमिनेटर में और इसका आंसर कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले कौन सा फार्मूला लगाया, ए का पावर माइनस एम, उसके बाद दोनों को अलग अलग कर लिया न्यूमरेटर डिनोमिनेटर को, उसके बाद डिवाइड का, देखो तीन फार्मूले लगे हमारे इसमें, और अगर स्टेप बाय स्टेप लगाओगे तो क्वेश्चन कंप्लीट। क्या इसके अलावा भी और मेथड हो सकता है? यस हो सकता है, लेकिन विद फार्मूला लगाओगे और तो आंसर सेम आएगा आपके पास। Okay, thank you.